Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको फ्रंट designershortfrock बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये ढाई मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है इसकी खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 16 इंच की रखी है। ये 15 इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि बैक का नेक हम तीन इंच का रखने वाले हैं। अभी आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि ये हमारा बैक वाला पार्ट है, और राउंड शेप ड्रॉ कर देना है बैक आर्म होल के लिए। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है कुछ इस तरह से। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि आगे से हम इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं। तो गले की चौड़ाई मैंने तीन इंच की रखी है और पीछे की गले की लंबाई के लिए भी हमें तीन इंच पर ही निशान लगाना है। तीन इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है पीछे के गले के लिए। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये हमारा बैक वाला पार्ट रहेगा। अभी हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे टू फोल्ड में बिछाया हुआ है। अभी जो हमारा बैक वाला पार्ट है जो हमने कट किया है उसे हमें इसके ऊपर रख देना है और गले की चौड़ाई पर हम एक निशान लगा लेंगे और बाकी हमें इसे एज it is ऐसे ही ड्रॉ कर लेना है। नीचे तक इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। अभी बैक का पार्ट हमें हटा देना है।
तो फ्रंट वाले पार्ट की जो लंबाई है वो हमें पाँच से छः इंच एक्स्ट्रा लेनी है, वो भी सिर्फ बंद वाली साइड से ही। तो जहाँ पर हमारी बंद वाली साइड है वहाँ पर पहले हम पंद्रह इंच पर एक निशान लगा लेंगे, क्योंकि हमारे टॉप पार्ट की मेन लंबाई पंद्रह इंच की है तो हमें पंद्रह इंच पर पहले एक निशान लगा लेना है। उसके बाद उसके नीचे हमें पाँच इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेना है। पाँच या फिर छः इंच फैब्रिक हम नीचे की तरफ से एक्स्ट्रा रखेंगे। तो ध्यान रहे ये निशान हमें सिर्फ बंद वाली साइड से ही लगाना है और जहाँ से हमारी खुली हुई साइड है वहाँ से हमें सिर्फ पंद्रह इंच पर ही निशान लगाना है और इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है जहाँ तक हमने लंबाई रखी है वहाँ तक। तो ध्यान रहे ये लंबाई हमें सिर्फ बंद वाली साइड से ही बढ़ानी है। अभी हम आगे के गले की लंबाई के लिए सात इंच पर निशान लगाएंगे। आप अपनी पसंद से आगे का गला कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी जो हमने सात इंच पर निशान लगाया है वहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। तो नीचे से हम थोड़ा ब्रॉड बनाने वाले हैं तो साढ़े तीन इंच की चौड़ाई रखनी है। ऊपर से हमने गले की चौड़ाई तीन इंच की रखी है तो नीचे से साढ़े तीन इंच की रखी है और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करते हुए एक बॉक्स बना लेना है। अभी नीचे से ऊपर की तरफ हमें एक इंच पर निशान लगाना है और इसमें इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है, क्योंकि हम आगे से स्वीट हार्ट शेप नेक बनाने वाले हैं। अभी जहाँ पर हमारा आर्म होल है वहाँ पर आधा इंच अंदर की तरफ निशान लगाना है, क्योंकि ये फ्रंट का आर्म होल रहेगा और इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट रहेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये फ्रंट का पार्ट कुछ इस तरह से नजर आएगा, आप देख सकते हैं। बीच में हम इसमें गैदर्स बनाएंगे। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने आठ इंच की रखी है। नीचे दो इंच के हम अलग से पट्टी अटैच करेंगे और ऊपर से जो इसकी चौड़ाई है वो मैंने साढ़े दस इंच की रखी है, क्योंकि हम इसमें पफ स्लीव बनाने वाले हैं। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और बंद वाली साइड से भी हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे और तीन इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी खुली हुई साइड से हमें दो इंच पर निशान लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से इसकी चौड़ाई हम उतनी ही रखेंगे क्योंकि नीचे से भी हम गैदर्स बनाएंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है।
तो ये हमारी पप स्लीव रहेगी। तो देखिए मैंने स्लीव की कटिंग कर ली है और ये दो स्लीव है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसे मैं अम्ब्रेला शेप में कट करने वाली हूँ। तो बचे हुए फैब्रिक को मैंने इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो एक साइड इसकी बंद वाली है और एक साइड खुली हुई साइड है। अभी ऊपर का जो कोना है वहाँ पर हमें बैक वाला जो पार्ट हमने कट किया है उसे इस तरह से ऊपर के कोने पर रख देना है और पहले इसे एज इट इज़ ऐसे ही हमें सीधी लाइन में ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद टॉप का पार्ट हटा देंगे और आधा इंच ऊपर की तरफ करते हुए हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। अभी हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो बॉटम पार्ट की लंबाई आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने बॉटम पार्ट की लंबाई 22 इंच की रखी है क्योंकि ये हमारा short frock है, इसलिए इसकी लंबाई मैंने 22 इंच की रखी है। आप 25 इंच या फिर 30 इंच भी बॉटम पार्ट की लंबाई रख सकते हैं अपनी पसंद से। अभी ऊपर से हम देख लेंगे कि ये कितना मेज़रमेंट आया है। तो मेरा ये 33 इंच का मेज़रमेंट आया है। अभी इंची टेप को हमें ऊपर वाले कोने पर ही रखना है और 33 इंच पर इस तरह से निशान लगाते जाना है और राउंड शेप ड्रॉ कर देना है 33 इंच पर निशान लगाते हुए। अगर आप लंबाई ज़्यादा रखते हैं तो आपका मेज़रमेंट कम या ज़्यादा हो सकता है। तो देखिए मैंने राउंड शेप ड्रॉ कर लिया है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने बॉटम पार्ट की भी कटिंग कर ली है और ये दो पीस है। अभी एक साइड इसकी बंद वाली साइड है तो इसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो ये दो पीस हो जाएंगे आगे और पीछे के लिए। देखिए ये मेरे दो पीस है आगे और पीछे के लिए। अभी सबसे पहले जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसके नेक पर हम तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो पट्टी को सीधी साइड से ही गले पर रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देना है। और इसी तरह से जो हमारा फ्रंट का स्वीट हार्ट शेप का नेक है उसी शेप की हमें एक अलग से स्ट्रिप कट कर लेनी है। और इस स्ट्रिप की जो चारों साइड की बॉर्डर है पहले हम इसे फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे चारों साइड से। पहले पट्टी में हमें सिलाई लगा देनी है, उसके बाद फ्रंट का पार्ट हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर जो हमने पट्टी बनाई हुई है उसे रखते हुए उसके बिल्कुल उसी शेप में हमें सिलाई लगा देनी है और पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देना है। आप चाहे तो इसमें बुकरम भी अटैच कर सकते हैं। तो देखिए मैंने बैक नेक पर पट्टी अटैच कर ली है और फ्रंट नेक पर भी मैंने पट्टी अटैच कर ली है। बाद में हम इसमें उल्टी साइड से हैंड स्टिच कर देंगे। नीडल और थ्रेड की मदद से इसमें हम बाद में हैंड स्टिच कर देंगे।
अभी फ्रंट पार्ट को बिल्कुल सीधा रखना है और इसके बिल्कुल सेंटर में हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। यहाँ पर हम गैदर्स लगाने वाले हैं तो बिल्कुल सीधी लाइन हमें ड्रॉ करनी है फ्रंट पार्ट में। बिल्कुल सेंटर में ही हमें ये लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें बड़ा टाका करके सिलाई लगानी है। तो देखिए मैं आपको मशीन पर बताती हूँ। तो बिल्कुल सेंटर में ये हमने लाइन ड्रॉ की हुई है। तो उसके ऊपर पहले हम ऊपर से पक्की सिलाई लगा लेंगे थोड़ी सी। उसके बाद नीचे की साइड पर हमें बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगा देनी है। तो जहाँ तक भी हमने लाइन ड्रॉ की है वहाँ तक बिल्कुल हमें बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हमें एक धागे को हल्के हल्के खींचना है और इसकी हल्की हल्की गैदर्स बना लेनी है। तो बिल्कुल हल्के हल्के हमें इसकी गैदर्स बना लेनी है और ऊपर तक हमें अच्छे से गैदर्स को सेट भी करते जाना है। तो इस तरह से हमारी गैदर्स बहुत ही परफेक्ट तरीके से आती है। तो हल्के हल्के हम गैदर्स को सेट करते जाएंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें धागे को हल्के हल्के खींचते जाना है और गैदर्स को ऊपर तक अच्छे से सेट करते जाना है। देखिए इस तरह से मैंने सेट कर लिया है। अभी हाथ से हमें इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेना है नीचे तक। उसके बाद हमें इसके ऊपर बिल्कुल पक्की सिलाई लगा देनी है। तो ये गैदर्स हमारी पक्की हो जाएगी। तो देखिए मैंने पक्की सिलाई लगा दी है। अभी हमारा जो बैक वाला पार्ट है हमें इसके ऊपर रख देना है। साइड से अच्छे से हमें सेट करते हुए बैक वाला पार्ट रख देना है। तो नीचे से हमने तिरछा कट किया था तो नीचे से हमारा फैब्रिक कुछ इस तरह से ज़्यादा आता है, तो इसे हमें कट करके इसे सीधा कर लेना है। तो हमारा फ्रंट का पार्ट भी बैक वाले पार्ट के बिल्कुल बराबर हो जाएगा। देखिए इस तरह से मैंने कट कर दिया है। अभी हमें फ्रंट का पार्ट सीधा रखना है और उसके ऊपर बैक वाला पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिया है। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा शोल्डर है वहाँ पर हमें दोनों साइड पर एक एक इंच पर निशान लगाना है। इस तरह से शोल्डर से दोनों साइड पर हम एक एक इंच पर निशान लगाएंगे। उसके बाद जो हमारी स्लीव है उसे हमें कोने से ही अटैच करना है और जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इसके बिल्कुल सेंटर में छोटी-छोटी प्लेट्स लगानी है। जितनी भी हमारी प्लेट्स एडजस्ट होती है उतनी हमें सेंटर में प्लेट्स लगा देना है जो हमने निशान लगाया है दोनों साइड पर वहाँ तक। उसके बाद दूसरी साइड पर भी स्लीव को अटैच कर लेंगे। उसके बाद स्लीव की जो बॉर्डर है वहाँ पर भी पहले हम बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद दोनों साइड पर हमें दो-दो इंच पर निशान लगाते हुए इसकी गैदर्स बना लेनी है नीचे की साइड पर भी। और इसी तरह से दूसरी स्लीव को भी हमें अटैच कर देना है। सेंटर में दोनों साइड पर निशान लगा लेना है और छोटी-छोटी प्लेट्स लगा देनी है और प्लेट्स लगाते हुए हमें स्लीव को अटैच कर देना है। उसके बाद नीचे से जो स्लीव की बॉर्डर है वहाँ पर भी हम बड़ा टाका करके या फिर सिलाई लगाएंगे या फिर प्लेट्स लगा लेंगे।
तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और नीचे से भी मैंने इसमें बिल्कुल सेंटर में प्लेट्स लगा दी है। तो दोनों ही स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी हम यहाँ पर पट्टी अटैच करेंगे तो मैंने ये चार इंच की पट्टी कट की हुई है। अभी इसे हमें सीधी साइड से ही स्लीव के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद पट्टी की बॉर्डर को फोल्ड कर लेंगे और आधी पट्टी को अंदर की साइड मोड़ना है और आधी पट्टी हमें बाहर की साइड रखनी है। इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है और इसी तरह से दूसरी स्लीव के ऊपर भी हम पट्टी अटैच कर लेंगे और इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए आधी पट्टी अंदर की साइड मोड़ेंगे और आधी पट्टी बाहर की साइड रखेंगे। तो देखिए मैंने स्लीव में पट्टी अटैच कर ली है दोनों ही साइड से। अभी हम टॉप पार्ट के साथ बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे तो बॉटम पार्ट को हमें उल्टा रखना है और टॉप पार्ट के ऊपर इसी तरह से उल्टा रखते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है और इसी तरह से फ्रंट पार्ट के ऊपर भी हम बॉटम पार्ट को उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी इसे हमें उल्टा कर लेना है और ऊपर से लेकर नीचे तक हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। घेरे में हमें सिर्फ एक इंच का ही गैप रखना है और कमर की साइड हम दो इंच का गैप रखेंगे। इसकी फिटिंग हम अच्छे से करेंगे तो ये गैदर्स भी हमारी अच्छे से सेट होकर बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो इसका घेरा है, या तो आप चाहे तो इसमें स्टिच करवा सकती है या फिर इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं पूरे घेरे में। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमने गैदर्स बनाई हुई है, आप चाहे तो इसके ऊपर बीड्स भी लगा सकते हैं। और इसी के साथ ही हमारा designer short frock बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.